खुद को यकीन है अगर कि आप एक दिन सफल होगे तो दुनिया या कोई भी आप पे यकीन करे या ना करे, कोई मायने नहीं रखता। नमस्कार, जय हिंद। पाठ ग्यारहवां लेकर हाजिर हुआ हूँ, विकास की अवधारणा। कक्षा छः और सात के complete fact to fact chapter अपने करवाए हुए हैं। देखना है तो प्लेलिस्ट बनी हुई है कक्षा छः से दस तक के सामाजिक विज्ञान पाठ नाम से, तो देख सकते हैं। लाइक कर दें, शेयर कर दें, पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। प्रारंभ करते हैं। यहाँ पर भी इस अध्याय के अंदर भी व्यवहारिक प्रश्न बनेंगे और व्यवहारिक प्रश्न है जो पूछे जाएंगे। अगला जो अध्याय होगा वो हमारा संविधान होगा, संविधान से जुड़े हुए कुछ सवाल होंगे। विकास की अवधारणा। देखिए, आज विश्व के देशों को आर्थिक दृष्टि से दो भागों में बांटा जाता है। आर्थिक दृष्टि से पहला हो गया विकसित देश, पहला हो गया विकसित देश, दूसरा विकासशील, दूसरा विकासशील, विकसित और विकासशील। अब हम देखते हैं थोड़ा सा विस्तार रूप में कि विकसित देश कौन से होते हैं, उनकी क्या विशेषताएं और कौन-कौन से है प्रमुखतया। तो विकसित देशों की श्रेणी में वे देश आते हैं जहां आर्थिक विकास तेजी से हुआ है, इकोनॉमिक ग्रोथ जो है, डेवलपमेंट ज़्यादा हुआ है, तेज़ी से हुआ है, वो विकसित देशों की श्रेणी में आते हैं। जैसे यहाँ औद्योगिक विकास तीव्र गति से होने के कारण लोगों की आय में वृद्धि हुई है, भौतिक सुख सुविधाएं प्रचुर मात्रा में उपलब्ध हैं। अब विकसित देशों की हम बात करें तो उसमें प्रमुख इंग्लैंड हो गया, अमेरिका हो गया, स्विट्ज़रलैंड हो गया, जापान हो गया, ये आदि देश है जो इस श्रेणी में आते हैं। विकासशील देशों की ओर बात करते हैं। विकासशील देशों में इसके विपरीत अवस्था दिखाई देती है, जो विकसित देशों की अवस्था उसके अपोजिट। इन देशों में जनसंख्या बहुत अधिक है, एक तो विकास की गति धीमी है, एक तो जनसंख्या ज़्यादा है और जो डेवलपमेंट हो रहा है वो स्लो गति से हो रहा है। आवश्यक वस्तुओं का अभाव दिखाई देता है, ज़रूरत की चीज़ें हैं उनका उत्पादन नहीं हो पाता, उनकी पूर्ति नहीं हो पाती है। अधिकांश जनसंख्या कृषि पर निर्भर है और प्रति व्यक्ति आय है जो बहुत कम है, इसलिए इन्हें विकासशील देश है जो कहा जाता है। जैसे भारत, ब्राज़ील, इंडोनेशिया आदि देश इस श्रेणी में आते हैं। तो विकसित और विकासशील देशों के अंदर क्या अंतर है, क्या डिफरेंस है, वो आप समझ गए होंगे।
अब हम बात करते हैं आर्थिक विकास की। तो विकास के जो नवीन अवधारणा है उसमें आर्थिक विकास का मुख्य उद्देश्य क्या हो गया? गरीबी, बेरोजगारी और असमानता का निवारण रखा गया है कि अगर गरीबी दूर हो रही है, बेरोजगारी दूर हो रही है, इन सब का जो निवारण है, ये जो लोगों के बीच में असमानता बनी हुई कि कोई गरीब है, कोई अमीर है, कोई ज़्यादा पैसे कमा रहा है और कोई कुछ नहीं कर रहा, तो ये असमानता का जो निवारण हो जाता है ना उस चीज़ का, ये लेवल में आ जाती है ना, तो वही समझा जाता है कि विकास हुआ है। अब यहाँ पर जो भारतीय अवधारणा है विकास की, आर्थिक विकास की जो भारतीय अवधारणा है, उसको समझना भी बेहद ज़रूरी है और बेहद आवश्यक भी है वो। देखिए, विकास की भारतीय अवधारणा के अनुसार देश में उपलब्ध सभी संसाधनों का आवश्यकता अनुसार दोहन करते हुए, जो देश के अंदर संसाधन उपलब्ध है उनका ज़रूरत के हिसाब से दोहन कीजिए, ज़रूरत के हिसाब से दोहन करते हुए राष्ट्र हित में उनको उपयोग में लाते हुए और उनका उपयोग राष्ट्र हित में करना है। देश की आर्थिक संरचना और प्रौद्योगिकी में प्रौद्योगिकी में आवश्यक परिवर्तन लाना। अगर जो संसाधन है, उपलब्ध संसाधन, उनका राष्ट्र हित में हम प्रयोग करेंगे तो अगर पूरे राष्ट्र की इकोनॉमिक कंडीशन ठीक होगी तो स्वतः यहाँ के लोगों की होगी। आवश्यक परिवर्तन लाना होगा जिससे उत्पादन में, आय में और रोजगार में क्या होगी, वृद्धि होगी तथा लोगों को उपयुक्त व उत्तम जीवन स्तर प्रदान किया जा सके। ये आर्थिक विकास की भारतीय अवधारणा है। प्रकृति से प्राप्त निःशुल्क संसाधनों का अविवेकपूर्ण और अमर्यादित उपयोग करना राष्ट्रहित में नहीं है। बहुत अच्छी बात है। अब विकास के आर्थिक सूचक, देखिए यहाँ से प्रश्न बन सकता है। किसी राष्ट्र के विकास को मापने के लिए निम्नलिखित तीन आर्थिक सूचक काम में लिए जाते हैं। कौन-कौन से? स्वास्थ्य, शिक्षा और प्रति व्यक्ति आय। स्वास्थ्य, शिक्षा और प्रति व्यक्ति आय। लेकिन वर्तमान में मान वर्तमान में विकास को मानव विकास सूचकांक द्वारा मापा जाने लगा है। अब ये मानव विकास सूचकांक क्या है? तो मानव विकास सूचकांक में शिक्षा आती है, जीवन प्रत्याशा आती है और व्यक्ति की क्रय शक्ति को प्रमुखता दी जाती है मानव विकास सूचकांक में।
शिक्षा, जीवन प्रत्याशा और व्यक्ति की क्रय शक्ति, इनको प्रमुखता दी जाती है, ध्यान रखना, पूछा जा सकता है। अर्थात लंबा एवं स्वस्थ जीवन, जीवन प्रत्याशा है लंबा एवं स्वस्थ जीवन, शिक्षा हो गई, और शैक्षिक योग्यता में अभिवृद्धि तथा प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि किसी भी देश के मानव विकास को दर्शाते हैं। अगर व्यक्ति स्वस्थ रहता है, लंबी आयु तक जी रहे हैं किसी कंट्री में, एजुकेशन सिस्टम ठीक है, शैक्षिक डेवलपमेंट हो रहा है, शैक्षणिक योग्यताओं में वृद्धि हो रही है, प्रतिशत बढ़ रहा है साक्षर लोगों का, और इंडिविजुअल इनकम है व्यक्ति की, प्रति व्यक्ति आय जो बढ़ रही है, तो ये उस राष्ट्र का क्या है, विकास का सूचक है कि हाँ विकास हो रहा है, ये विकास को दर्शाता है। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम सन 1990, ये फैक्ट भी ध्यान रखना। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम सन 1990 से प्रतिवर्ष मानव विकास सूचकांक के आधार पर वार्षिक मानव विकास रिपोर्ट जो जारी करता है। समावेशी विकास की बात करते हैं कि समावेशी विकास है जो क्या होता है। समावेशी यानी समाहित रूप से सभी का, तो समावेशी विकास में समाज के सभी वर्गों को, विशेषकर वंचित, पिछड़े एवं सीमांत वर्गों को साथ लेकर विकास किए जाने पर बल दिया जाता है। सभी के विकास पर बल दिया जाता है और विशेष रूप से जो बहुत पिछड़े हैं उनको ऊपर लाकर लेवल में किया जाता है बराबर। सतत विकास क्या होता है? तो सतत विकास से तात्पर्य विकास की उस प्रक्रिया से है जिसमें भावी पीढ़ियों को ध्यान में रखते हुए, आने वाली जनरेशन को ध्यान में रखते हुए वर्तमान पीढ़ी की आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु प्राकृतिक संसाधनों का दोहन किया जाता है। वर्तमान पीढ़ी की जितनी ज़रूरत है उतना ही दोहन कर किया जाता है और फ्यूचर में जो आने वाली जनरेशन है उनका भी ध्यान रखा जाता है। सतत विकास को धारक विकास भी कहा जाता है। और विकास के नाम पर प्रदूषण भी हो रहा है आजकल साहब, पेड़ काटे जा रहे हैं, फैक्ट्रियां लगने के चक्कर में उनसे जो पानी निकल रहा है, धुआं निकल रहा है, तो वो नदियों को, जल को प्रदूषित कर रहा है। कई चीज़ें ऐसी है, अगर खुद पर नियंत्रण रख के सही से उपयोग किया जाएगा संसाधनों का, तो प्रकृति है जो बची रहेगी, सारा कुछ सिस्टम है जो ठीक रहेगा। तो जय हिंद। अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, सभी को शेयर कर दें। पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके घंटे के निशान को ज़रूर दबा लें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे, वीडियो की आज अपलोड हुआ है तो उसकी सूचना मिलती रहे आपको। फिर मिलते हैं।